सुबह चार बजे से ईडी लगातार छापेमारी कर रही है, चाहे दिल्ली का आवास हो, चाहे गोरखपुर का आवास हो, चाहे लखनऊ का आवास हो। पूर्व कद्दावर नेता स्वर्गीय हरिशंकर तिवारी और उनके बेटों के आवास पर लगातार ईडी कार्रवाई कर रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूं न्यू हैदराबाद स्थित vinay shankar tiwari के मकान के बाहर। आप देख सकते हैं यह बहुमंजिला, ये आलीशान इमारत है, ये vinay shankar tiwari का यह आवास है। यहाँ पर एक दर्जन से ज़्यादा ईडी के जो अधिकारी हैं वो मौजूद है। सुबह चार बजे ही यहाँ पर सुरक्षा के घेरे में ईडी के अधिकारी आते हैं। लगभग आठ से दस सुरक्षाकर्मी भी साथ में मौजूद हैं और लगातार इस मकान के अंदर छापेमारी चल रही है। यहाँ पर बातचीत, जो भी यहाँ पर लोग रह रहे हैं उनसे बातचीत ईडी की टीम कर रही है। चारों तरफ यहाँ पर इस घर के बाहर पुलिस जो है गश्त लगा रही है कि कोई घटना न हो। और इसी के साथ जो गोरखपुर जो मकान है, जिसको तिवारी के हाता के नाम से वहाँ के लोग जानते हैं, वहाँ भी ईडी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है। काफ़ी संख्या में लोग वहां पर भी पहुंचे हैं और अन्य ठिकानों पर भी छापेमारी जारी है। कहा जा रहा है कि जो बैंक लोन का जो मामला है उसमें जिस तरह से धांधली हुई है, उसमें जिस तरह से भ्रष्टाचार हुआ है, उसी विषय को लेकर के ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ राघवेंद्र पांडे, Republic Bharat, लखनऊ। सुबह चार बजे से ईडी लगातार छापेमारी कर रही है, चाहे दिल्ली का आवास हो, चाहे गोरखपुर का आवास हो, चाहे लखनऊ का आवास हो। पूर्व कद्दावर नेता स्वर्गीय हरिशंकर तिवारी और उनके बेटों के आवास पर लगातार ईडी कार्रवाई कर रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूं न्यू हैदराबाद स्थित vinay shankar tiwari के मकान के बाहर। आप देख सकते हैं यह बहुमंजिला, ये आलीशान इमारत है, ये vinay shankar tiwari का यह आवास है। यहाँ पर एक दर्जन से ज़्यादा ईडी के जो अधिकारी हैं वो मौजूद है। सुबह चार बजे ही यहाँ पर सुरक्षा के घेरे में ईडी के अधिकारी आते हैं। लगभग आठ से दस सुरक्षाकर्मी भी साथ में मौजूद हैं और लगातार इस मकान के अंदर छापेमारी चल रही है। यहाँ पर बातचीत, जो भी यहाँ पर लोग रह रहे हैं उनसे बातचीत ईडी की टीम कर रही है। चारों तरफ यहाँ पर इस घर के बाहर पुलिस जो है गश्त लगा रही है कि कोई घटना न हो। और इसी के साथ जो गोरखपुर जो मकान है, जिसको तिवारी के हाता के नाम से वहाँ के लोग जानते हैं, वहाँ भी ईडी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है। काफ़ी संख्या में लोग वहां पर भी पहुंचे हैं और अन्य ठिकानों पर भी छापेमारी जारी है। कहा जा रहा है कि जो बैंक लोन का जो मामला है उसमें जिस तरह से धांधली हुई है, उसमें जिस तरह से भ्रष्टाचार हुआ है, उसी विषय को लेकर के ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ राघवेंद्र पांडे, Republic Bharat, लखनऊ। सुबह चार बजे से ईडी लगातार छापेमारी कर रही है, चाहे दिल्ली का आवास हो, चाहे गोरखपुर का आवास हो, चाहे लखनऊ का आवास हो। पूर्व कद्दावर नेता स्वर्गीय हरिशंकर तिवारी और उनके बेटों के आवास पर लगातार ईडी कार्रवाई कर रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूं न्यू हैदराबाद स्थित vinay shankar tiwari के मकान के बाहर। आप देख सकते हैं यह बहुमंजिला, ये आलीशान इमारत है, ये vinay shankar tiwari का यह आवास है।
यहाँ पर एक दर्जन से ज़्यादा ईडी के जो अधिकारी हैं वो मौजूद है। सुबह चार बजे ही यहाँ पर सुरक्षा के घेरे में ईडी के अधिकारी आते हैं। लगभग आठ से दस सुरक्षाकर्मी भी साथ में मौजूद हैं और लगातार इस मकान के अंदर छापेमारी चल रही है। यहाँ पर बातचीत जो भी यहाँ पर लोग रह रहे हैं उनसे बातचीत ईडी की टीम कर रही है। चारों तरफ यहाँ पर इस घर के बाहर पुलिस जो है गश्त लगा रही है कि कोई घटना न हो। और इसी के साथ जो गोरखपुर जो मकान है, जिसको तिवारी के हाता के नाम से वहां के लोग जानते हैं, वहां भी ईडी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है। काफ़ी संख्या में लोग वहां पर भी पहुंचे हैं और अन्य ठिकानों पर भी छापेमारी जारी है। कहा जा रहा है कि जो बैंक लोन का जो मामला है उसमें जिस तरह से धांधली हुई है, उसमें जिस तरह से भ्रष्टाचार हुआ है, उसी विषय को लेकर के ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ राघवेंद्र पांडे, Republic Bharat, लखनऊ। सुबह चार बजे से ईडी लगातार छापेमारी कर रही है, चाहे दिल्ली का आवास हो, चाहे गोरखपुर का आवास हो, चाहे लखनऊ का आवास हो। पूर्व कद्दावर नेता स्वर्गीय हरिशंकर तिवारी और उनके बेटों के आवास पर लगातार ईडी कार्रवाई कर रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूं न्यू हैदराबाद स्थित vinay shankar tiwari के मकान के बाहर। आप देख सकते हैं यह बहुमंजिला, ये आलीशान इमारत है, ये vinay shankar tiwari का यह आवास है। यहाँ पर एक दर्जन से ज़्यादा ईडी के जो अधिकारी हैं वो मौजूद है। सुबह चार बजे ही यहाँ पर सुरक्षा के घेरे में ईडी के अधिकारी आते हैं। लगभग आठ से दस सुरक्षाकर्मी भी साथ में मौजूद हैं और लगातार इस मकान के अंदर छापेमारी चल रही है। यहाँ पर बातचीत जो भी यहाँ पर लोग रह रहे हैं उनसे बातचीत ईडी की टीम कर रही है। चारों तरफ यहाँ पर इस घर के बाहर पुलिस जो है गश्त लगा रही है कि कोई घटना न हो। और इसी के साथ जो गोरखपुर जो मकान है, जिसको तिवारी के हाता के नाम से वहां के लोग जानते हैं, वहां भी ईडी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है। काफ़ी संख्या में लोग वहां पर भी पहुंचे हैं और अन्य ठिकानों पर भी छापेमारी जारी है। कहा जा रहा है कि जो बैंक लोन का जो मामला है उसमें जिस तरह से धांधली हुई है, उसमें जिस तरह से भ्रष्टाचार हुआ है, उसी विषय को लेकर के ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ राघवेंद्र पांडे, Republic Bharat, लखनऊ। सुबह चार बजे से ईडी लगातार छापेमारी कर रही है, चाहे दिल्ली का आवास हो, चाहे गोरखपुर का आवास हो, चाहे लखनऊ का आवास हो। पूर्व कद्दावर नेता स्वर्गीय हरिशंकर तिवारी और उनके बेटों के आवास पर लगातार ईडी कार्रवाई कर रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूं न्यू हैदराबाद स्थित vinay shankar tiwari के मकान के बाहर। आप देख सकते हैं यह बहुमंजिला, ये आलीशान इमारत है, ये vinay shankar tiwari का यह आवास है। यहाँ पर एक दर्जन से ज़्यादा ईडी के जो अधिकारी हैं वो मौजूद है। सुबह चार बजे ही यहाँ पर सुरक्षा के घेरे में ईडी के अधिकारी आते हैं। लगभग आठ से दस सुरक्षाकर्मी भी साथ में मौजूद हैं और लगातार इस मकान के अंदर छापेमारी चल रही है। यहाँ पर बातचीत जो भी यहाँ पर लोग रह रहे हैं उनसे बातचीत ईडी की टीम कर रही है। चारों तरफ यहाँ पर इस घर के बाहर पुलिस जो है गश्त लगा रही है कि कोई घटना न हो। और इसी के साथ जो गोरखपुर जो मकान है, जिसको तिवारी के हाता के नाम से वहां के लोग जानते हैं, वहां भी ईडी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है।
काफ़ी संख्या में लोग वहां पर भी पहुंचे हैं और अन्य ठिकानों पर भी छापेमारी जारी है। कहा जा रहा है कि जो बैंक लोन का जो मामला है उसमें जिस तरह से धांधली हुई है, उसमें जिस तरह से भ्रष्टाचार हुआ है, उसी विषय को लेकर के ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ राघवेंद्र पांडे, Republic Bharat, लखनऊ। सुबह चार बजे से ईडी लगातार छापेमारी कर रही है, चाहे दिल्ली का आवास हो, चाहे गोरखपुर का आवास हो, चाहे लखनऊ का आवास हो। पूर्व कद्दावर नेता स्वर्गीय harishankar tiwari और उनके बेटों के आवास पर लगातार ईडी कार्रवाई कर रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूं न्यू हैदराबाद स्थित vinay shankar tiwari के मकान के बाहर। आप देख सकते हैं यह बहुमंजिला, ये आलीशान इमारत है, ये vinay shankar tiwari का यह आवास है। यहाँ पर एक दर्जन से ज़्यादा ईडी के जो अधिकारी हैं वो मौजूद है। सुबह चार बजे ही यहाँ पर सुरक्षा के घेरे में ईडी के अधिकारी आते हैं। लगभग आठ से दस सुरक्षाकर्मी भी साथ में मौजूद हैं और लगातार इस मकान के अंदर छापेमारी चल रही है। यहाँ पर बातचीत, जो भी यहाँ पर लोग रह रहे हैं उनसे बातचीत ईडी की टीम कर रही है। चारों तरफ यहाँ पर इस घर के बाहर पुलिस जो है गश्त लगा रही है कि कोई घटना न हो। और इसी के साथ जो गोरखपुर जो मकान है, जिसको तिवारी के हाता के नाम से वहाँ के लोग जानते हैं, वहाँ भी ईडी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है। काफ़ी संख्या में लोग वहां पर भी पहुंचे हैं और अन्य ठिकानों पर भी छापेमारी जारी है। कहा जा रहा है कि जो बैंक लोन का जो मामला है उसमें जिस तरह से धांधली हुई है, उसमें जिस तरह से भ्रष्टाचार हुआ है, उसी विषय को लेकर के ईडी लगातार छापेमारी कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ राघवेंद्र पांडे, Republic Bharat, लखनऊ।